और नंद बाबा के गाउं में जा करके मैया के घर के आगे जोर से वाज लवाई अलाव निरान्या शिव आए ये शोदा के द्वार शिव आए ये शोदा के द्वार मैया मुई दरश शरा अंदर से आवाज आ रही है वैया लाला नाख शोला रही है शुजा मेरे लाला राला सुजा मेरे लाला वहां सशंगर भगवान ने आवाज लगाई है अलाख निराजार सिवे आए ये शोदा के बाद मैया मो ये दर शिकरा मैया आवाज सुनकर के बहार आई बली कौन है और देखिए एक चद्दर उड़ के एक बाबा खड़ा है मेरा सुया हुआ है गोपार मेरा सुया हुआ है गोपार बाबा ले ले भिक्षा तुझा बाबा तु बैठ गए वहीं पे बोला भिक्षा लेने नहीं आया हूँ मैं सारे सादू बिखारी नहीं होते हैं सहाव अभी जो भाईया जो बताया था कि 31 लोगों को ले करके जाते हैं यह कोई छोटी बात नहीं है हम तो किसी एक को ले जाए तो दस बार रहसान जाता हैं दान की सदगती है धन और वहां पर काम आएगा यहां पर दिया हुआ उधर जुड रहा है जो यहां पर दान दे दिया कंजूसी नहीं करना जितने योग्य हो उतना करके आना हमारे बाबा की कथा में एक व्यक्ति आता था सब उससे गयते तुम बड़े कंजूस हो बिलकुल कुछ कभी तान में नहीं दिया इतना कुछ सुनाया तो एक दिन सोचने लगा कुछ नो कुछ तो देही देना पासीज गया और हात मुठी खूल करके देखी बुला रूपिया तुझे दूआ के न दू तो हात में पसीन आया हुआ था मेरा रूपिया रो रहा है मैं नहीं दूँगा एसे लोगों कि कभी गति नहीं होती है सद गति में दीजिए धन की सदो गतिदान है और और वहां द जहां पर आपके धन का सदू पयोग हो, दुरू पयोग ना हो हाई मेरा सोया हुआ है गोपाल, बबाले ले भिख्षा तुझा केलाशिसे में आयारी माता, केलाशिसे में आयारी माता तेरे घर में है जगता विधाता अर तोस बिनती करू बार बार तोस बिनती करू बार बार, मया मोह दरश करा चंकर भगवान दरवाज के आगे बैठे हैं और अंदर पालने में कनया हाथ पैर मार के मुश्कुरा रहे हैं कि बाबा कितना दुखी हो रहा है और बाबा को गुस्सा आ गया बोले इतनी देर हो गया तुमको तरस नहीं आ रहा है जरो भार निकल के आ जाओ मैं भी तो देखो सारी दुनिया को नाच नचाने वाला आज पालने में खुद नाचता हुआ कैसा लगता है मैं ये देखने आया हूँ लेकिन भागवान बाहर नहीं आ रहे है तो शंकर भागवान गुस्सा आ गया बोले अभी तुमारे पोलपट्टे खोल दूगा ये पालने में जो इतना सा बनके लेटा हुआ है ये कोई-कोई तुमारे लालो नहीं है जैसे शंकर भागवान के मन में ये विचार आया भागवान ने फूक मार दी और भागवान के फूक भी छो दिजी फूक भी आंधी आ गई और आंधी आई तो शंकर भागवान की चुन्नी यूँ उड़ गई और चुन्नी उड़ते ही जो साप सोय पड़े थे वो यूँ घड़े हो गए सारे और मैया बोल गई डर्विल होई दैया बबा तेरे गले में सर्फों की माला तेरे गले में सर्फों की माला तुसे देख दर जाए मीरा लाला तुसे बिनती करूं बार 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 बाद बाबा ले घर को तुझा प्रभुजी जिसे सु भक्तों को दर्शन दिये हैं ये से हमको भी दर्शन देने ताली बजा करके कहना जरा मिल करके राधी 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 जिससे डरता है जग यह मासारा जिससे डरता है जग मैया सारा उसको मैं क्या दराओं विचारा यह जो तेरे पालन में चोटा सा लाला बन के सोया है न मैया चंकर भगवान को बुस्ता आगें बोल नहीं आरे तुम यह ले तेरे पोल पट्टे सारे तेरे पलने में पालन हार तेरे पलने में पालन हार मया मोई देर सिखारा तेरे पलने में पालन हार मया मोई देर सिखारा इतनी देर में लाला ने जोर से चिल्ली मारी बुला और कोल पट्टे खोले उससे पहले ही में बाहर आ जाओ मया तो भागी अंदर को और लाला को ले करके आई और शंकर भगवान की गोद में दे दिया और दर्शन करते ही शंकर भगवान ने एक अई बात बोली क्या स्री कृष्ण गोविंदे हरे मुरारी स्री कृष्ण गोविंदे हरे मुरारी स्री कृष्ण गोविंदे हरे मुरारी रादे कृष्ण गोष्ण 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 ही जय माता की